मेरा नाम है जीवेश और आज हम पढ़ने वाले हैं N C E R T Hindi class twelve chapter ten एक दिन की बादशाहत। तो आइए इसे स्टार्ट करते हैं। आरिफ सलीम, चलो फ़ौरन सो जाओ। अम्मी की आवाज़ एन उस वक्त आती थी जब वे दोस्त के साथ अपने बैठे कवाली गा रहे थे या फिर सुबह उन्हें मज़े से आइसक्रीम के खाने के सपने देख रहे होते। आपा झिझोड़ कर जगा देती, जल्दी उठो, स्कूल का वक्त हो गया। दोनों की मुसीबत में जान थी। दोनों की मुसीबत में जान थी। हर वक्त पाबंदी, हर वक्त तकरार, अपनी मर्ज़ी से चू भी न कर सकते थे। कभी आरिफ को गाने का मूड आता तो भाई डांटते, चुप होता है या नहीं, हर वक्त मेंढक की तरह टर्राए जाता है। बाहर जाओ तो मम्मी पूछती, अम्मी पूछती, बाहर क्यों गए? अंदर रहते तो दादी चिल्लाती, हाय राम, मेरा दिमाग, हाय मेरा दिमाग फटा जा रहा है शोर के मारे। अरे रजिया, जरा इन बच्चों को बाहर हाँक दे, जैसे बच्चे ने न हो मुर्गे के चूजे हो गए। दोनों घंटे घंटों बैठकर इन पाबंदियों से बच निकलने का तरकीब सोचते रहते। उन दोनों के सारे घर की दुश्मनी हो गई थी। लिहाज दोनों मिलकर एक योजना बनाई और अब्बा की खिदमत में एक दरखास्त पेश की, एक खुद की बात पेश की उन्होंने कि एक दिन के लिए उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दे दिए जाए, बड़े छोटे बन जाए, कोई ज़रूरत नहीं है ऐसी उधम मचाने की। अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार डांट पिलाई, लेकिन अब्बा जाने किस मूड में थे कि सिर्फ़ न मान गए कि बल्कि यह इकरार भी कर दिया कि कल कर बैठे कि कल दोनों की दोनों को हर किस्म के अधिकार मिल जाएँगे। अभी सुबह होने में कई घंटे थे, तभी तभी अभी सुबह होने में कई घंटे थे। आरिफ ने मम्मी अम्मी को झिझोड़ कर झिझोड़ डाला, अम्मी जल्दी उठिए, नाश्ता तैयार कीजिए। अब हम करते हैं इसका नेक्स्ट पेज। अम्मी ने चाहे झापड़ रसीद के सो रहे, मगर याद आया कि आज तो उनके पास सारे अधिकार छीने जा चुके हैं। फिर दादी ने सुबह की नमाज़ पढ़ने के बाद खाना और बादाम का हरीरा पीना शुरू किया तो आरिफ ने रोका, तोबा है दादी, कितना हरीरा पिएगी, आपका पेट फट जाएगा। और दादी ने हाथ उठाना मारने के लिए उठाया। नाश्ता मेज पर आया तो आरिफ ने खान सामा से कहा, अंडे और मक्खन वगैरह हमारे सामने रखो, दलिया और दूध, बिस्कुट बिस्किट, वैसे तो यहाँ पे बिस्कुट लिखा हुआ लेकिन असली सही में होता है बिस्किट, इन सबको दे दो। अपना आपा ने हर कहर भरी नज़रों से उन्हें घूरा, मगर बेबस थी क्योंकि रोज़ की तरह वह आज तरमाल तरमाल अपने लिए नहीं रख सकती थी। सारा सा, सब खाने बैठे तो सलीम ने अम्मी को टोका, अम्मी ज़रा अपने दांत देखिए, पान खाने से कितने गंदे हो गए हैं। मैं तो दांत मांज चुकी हूँ। अम्मी ने टालना चाहा, नहीं चाहिए, जाइए, चलिए, उठिए। अम्मी निवाला तोड़ चुकी थी, मगर सलीम ने ज़बरदस्ती कंधा पकड़कर उठाया, उन्हें उठाया। अम्मी ने गुसलखाने में जाते देख सब हंस पड़े, जैसे रोज सलीम को ज़बरदस्ती से हँसते भगा के हँसते थे। फिर अब अम्मी अब्बा की तरफ़ मुड़ा, ज़रा अब्बा की गत देखिए। गत होती है बियर्ड, हम दाढ़ी दाढ़ी। बाल बड़े हुए, शेव नहीं की, कल कपड़े पहने थे और आज इतने मैले कर डाले। आखिर अब्बा के लिए कितना कपड़े बनाए। हर यह सुनकर सब अब्बा का हँसते हँसते बुरा हाल हो गया। आज ये दोनों कैसी सही नकल उतार रहे हैं। मगर फिर कपड़े देखकर वह सचमुच शर्मिंदा हो गए। थोड़ी देर बाद जब अब्बा अपने दोस्तों के बीच बैठकर नई गज़ल लहक लहक कर सुना रहे थे तो आरिफ चिल्लाने लगा, बस कीजिए अब्बा, फ़ौरन ऑफ़िस जाइए, दस बज गए हैं। तो अब हम करेंगे इसका पार्ट टू नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के बाय। हमारी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.